हेलो एवरीवन, जय हिंद। आज है 9 मई और आज के इस वीडियो में हम 9 मई से बनने वाले करंट अफेयर के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करेंगे। कल 8 मई थी, जहां हम लोगों ने पढ़ा था कि देखिए अभी हाल ही में पूर्वोत्तर भारत का राज्य है मणिपुर, जहां दो समुदायों के बीच में हिंसा का माहौल बना हुआ है। एमसीसी के अध्यक्ष मार्क निकोल्स बने हैं। चार्ल्स तृतीय ये ब्रिटेन के नए सम्राट बने हैं और इसी में जब इनकी ताजपोशी समारोह समारोह हो रहा था तब भारत के उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने पार्टिसिपेट किया था। किताब का नाम है मेड इन इंडिया, लिखी गई है नीति आयोग के पूर्व सीईओ अमिताभ कांत के द्वारा। वोडाफोन की नई सीईओ मार्गरेटा डेला वेले बनी है। और अभी हाल ही में अमेरिका की एक एथलीट टोरी बोवी का निधन हुआ है। सेंट्रल एशिया का एक कंट्री है उज्बेकिस्तान, जहां फिर से संविधान लिखा जाएगा, यानी कि 65% संविधान ये मॉडिफाई किया जाएगा। वर्ल्ड एथलेटिक्स डे 7 मई को मनाया जाता है और ओडीआई टीम रैंकिंग में भारत तीसरे स्थान पर है, टॉप पर पाकिस्तान है। काफी सारे कमेंट आ रहे थे कि मैम इसमें भारत दूसरे स्थान पर है। देखिए आप लोगों ने पता नहीं कहाँ से देखा, लेकिन मैंने आईसीसी की ऑफिशियल वेबसाइट से चेक किया है तो भारत इसमें तीसरे स्थान पर है। हालांकि <clears throat> टेस्ट वगैरह में भारत को पहले स्थान पर रखा गया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा पहला सवाल। किस राज्य सरकार ने डिज्नीलैंड के आधार पर रामालैंड विकसित करने की योजना बनाई है? तो none other than Uttar Pradesh. ये जो दो इमेज है देखिए, ये फर्स्ट ये सेकंड, सेकंड वाली पर आप ध्यान दें, ये वाला टूरिस्ट स्पॉट आप लोगों ने इमेज में देखा होगा या फिल्मों में देखा होगा, इंस्टाग्राम चलाते रील्स में देखा होगा, वीडियोस में देखा होगा। एक बेहतरीन टूरिस्ट स्पॉट है ये। है कहाँ? तो ये कैलिफोर्निया में है, कैलिफोर्निया यूएसए में है, है ना। तो यहाँ पर यात्री जाते हैं और अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट होता है ये डिज्नीलैंड में। तो इसी के तर्ज पर अब उत्तर प्रदेश में भी क्या लिखा हुआ है, अयोध्या में एक वैश्विक पर्यटन हॉटस्पॉट के रूप में उत्तर प्रदेश सरकार भगवान राम की कहानी सुनाने के लिए डिज्नीलैंड पर आधारित एक थीम पार्क जिसका नाम होगा रामालैंड, ये विकसित करने जा रही है। ठीक है, तो देखिए इससे टूरिज्म आकर्षित होगा और टूरिज्म आकर्षित होगा यानी कि टूरिस्ट यहाँ आएंगे, रुकेंगे, पैसा खर्च करेंगे, तो इससे रेवेन्यू भी अच्छा खासा जनरेट हो सकेगा। ठीक है, तो ऐसी बेहतरीन पहल करने जा रही है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है और लखनऊ से आपको क्या रिलेट करना है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स, माफ कीजिएगा यूनिवर्सिटी गेम्स है। अभी तक खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के दो एडिशन हो चुके हैं, पहला ओडिशा के भुवनेश्वर में, दूसरा हुआ कर्नाटक के बेंगलोर में, अब होगा लखनऊ में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स का तीसरा एडिशन। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, आनंदीबेन पटेला लिखा है, ये पटेल है एक्चुअल में, आनंदीबेन पटेल यहाँ की कौन हो जाएंगी, राज्यपाल हो जाएंगी। भारत में सबसे ज्यादा लोकसभा सीटें किसी राज्य में है तो उत्तर प्रदेश में है। लोकसभा सीटों की संख्या है 80, जबकि राज्यसभा सीटों की संख्या यहाँ 31 है। नेशनल पार्क में Pilibhit, Dudhwa, Amangarh, Ranipur wild life sanctuary, ये आप लोगों को याद कर लेना है। और उत्तर प्रदेश से आप और क्या रिलेट कर सकते हो? देखिए आगरा मुझे यहाँ दिखाई दे रहा है, यमुना नदी के किनारे है। आगरा ना वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम का इस्तेमाल करने वाला ये भारत का पहला शहर भी बना है। लखनऊ ये गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। हमारे जो रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, ये इनका निर्वाचन क्षेत्र भी हो जाएगा। अब अदर ऑप्शन की मैं बात करूं तो क्वेश्चन के हिसाब से यदि आप रिलेट करेंगे तो देखो गुजरात में ना दुनिया का सबसे बड़ा टॉय म्यूजियम है जो कि ये बनने जा रहा है। कर्नाटक में भारत में सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण की फैक्ट्री जिसका उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा किया गया था। इसके अलावा आप क्या रिलेट कर सकते हो कर्नाटक से? भाई 1507 मीटर लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म जो कि दुनिया का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म है, इसका भी उद्घाटन कहाँ किया गया था? तो ये कर्नाटक में किया गया था। महाराष्ट्र में अंडर वाटर टनल ये बनने जा रही है, ठीक है। आगे चलते हैं। किस देश की महिला क्रिकेटर है शबमीन इस्माइल? इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लिया। तो शबमीन इस्माइल किस खेल से रिलेटेड है? तो क्रिकेट से। किस कंट्री से है? तो ये साउथ अफ्रीका से हो जाएंगे, जो अभी हाल ही में संन्यास लेने का ऐलान इन्होंने कर दिया है। अपने करियर में इन्होंने 300 से अधिक विकेट लिए हैं। अभी लास्ट मैच इन्होंने आईसीसी वुमन वर्ल्ड कप ये ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ खेला था। याद आया कुछ? ICC T twenty women world cup जिसमें कि विजेता ऑस्ट्रेलिया ही रहा था, है ना। महिलाओं में वनडे में दुनिया में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाली गेंदबाज भी यही हो जाएंगी। हालांकि साउथ अफ्रीका ये मैंने मैप में नहीं रखा है, लेकिन मैं आपको ऐसे ओरली ही बता देती हूँ। देखिए ये अफ्रीका का नक्शा है, ये इधर इंडिया है, है ना। तो ये साउथ अफ्रीका वाला क्षेत्र है, साउथ अफ्रीका, जिसकी कैपिटल तीन है, Cape Town, Pretoria, Bloemfontein. Currency South African rand हो जाएगी। सौ अफ्रीकी चीते, टोटल कितने? सौ अफ्रीकी चीते ये भारत आने हैं, इसके लिए डील भी हो चुकी है। हालांकि अफ्रीका महाद्वीप का ही एक देश है नामीबिया, यहाँ से आठ अफ्रीकी चीते पहले ही मध्य प्रदेश के कुनो नेशनल पार्क में ऑलरेडी आ चुके हैं। अब ब्राजील के एक प्रसिद्ध फुटबॉलर पेले, जिनका भी कुछ समय पहले निधन हुआ, फ्रांस के एक फुटबॉल खिलाड़ी करीम बेंजेमा, इन्होंने भी संन्यास लिया है। और ऑस्ट्रेलिया की एक खिलाड़ी का नाम मैं हमेशा आपको बताती हूँ, एशले बार्टी, ये भी संन्यास ले चुकी हैं। आगे चलते हैं। अच्छा, कुछ वैसे भी रिलेट करोगे तो देखो आप किसने किसने संन्यास लिया है। लसिथ मलिंगा, ये श्रीलंका से हैं। Rogers Federer, Roger Federer Switzerland से।
डॉक्टर माइक लाखों लोगों ने।
आगे चलते हैं। फ्रांस के बैस्टल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप अतिथि के रूप में किसे आमंत्रित किया गया? अच्छा, यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा चेंज करना होगा। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को रिसेंटली फ्रांस के बैस्टल डे परेड में किस देश के बैस्टल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में शामिल किया गया? क्योंकि यहाँ क्वेश्चन और आंसर साथ में हो गया है, डोंट वरी, से मैं मॉडिफाई कर दूंगी। तो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को रिसेंटली फ्रांस में आयोजित बैस्टल डे परेड में सम्मानित अतिथि के रूप में शामिल या, या इन्हें आमंत्रित किया गया और फिर 14 जुलाई को ये मनाया जाएगा। बैस्टल डे परेड ये फ्रांसीसी राष्ट्रीय दिवस, ये हर साल जो कि 14 जुलाई को फ्रांस की कैपिटल पेरिस में मनाया जाता है। भव्य तरह का एक मिलिट्री परेड का आयोजित किया आयोजन यहाँ किया जाता है। ये परेड दुनिया की सबसे पुरानी और सबसे बड़ी सैन्य परेडों में से एक है, जो कि फ्रांस की सैन्य शक्ति यानी कि इसके मिलिट्री पावर को रिप्रेजेंट करती है। इसी में पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी। तो यूरोप के नक्शे में यह है फ्रांस, जिसकी कैपिटल पेरिस है। पेरिस में यूनेस्को का हेडक्वार्टर है और पेरिस सीन नदी के किनारे बसा हुआ है। यहाँ से रिलेट करोगे यदि आप तो समर ओलंपिक जो है 2024 का ये इसी पेरिस में आयोजित किया जाएगा। इसके लिए जो शुभंकर जारी हुआ है इसका नाम है फ्रीजियन कैप, ठीक है, ये भी आप रिलेट कर सकते हो। यूएई का जो सर्वोच्च सम्मान है जायद मेडल, इससे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी को ऑलरेडी सम्मानित किया जा चुका है। और इसके अलावा <clears throat> भाई निशान इजुद्दीन, ये मालदीव का सर्वोच्च सम्मान है, निशान इजुद्दीन, इससे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सम्मानित किए जा चुके हैं। और सऊदी अरब का भी सर्वोच्च सम्मान इन्हें मिल चुका है। किंग करके कुछ है, किंग का कोई ऑनर है। और रिसेंटली भूटान का सर्वोच्च सम्मान इन्हें मिला है। सियोल पीस प्राइज से ये सम्मानित किए जा चुके हैं, सियोल शांति पुरस्कार है ना, साउथ कोरिया में मिला था इन्हें। सेंट एंड्रयू द अपोस्टले जो कि रशिया का सर्वोच्च सम्मान है, ये प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को मिल चुका है। तो सभी आप रिलेट कर सकते हो। विश्व का सबसे बड़ा फ्रेंचाइजी शतरंज लीग कहाँ शुरू होगा? तो ये दुबई में शुरू होने जा रहा है। होगा कब शुरू? तो देखिए जून के महीने में, जून से 21 जून से ये 2 जुलाई तक चलने जा रहा है। दुबई इसका मेजबान शहर है। दुबई को यदि आप देखें ना तो यूएई के यूनाइटेड अरब अमीराट्स जिसका सबसे बड़ा शहर जो है ये दुबई ही हो जाएगा। दुबई में ही ना दुनिया का सबसे मतलब टालेस्ट जो ऑब्जर्वेशन व्हील्स है ना, ये इसी दुबई में आयोजित किया गया था। हालांकि ये यूएई के अंतर्गत ही आता है, ये वही यूएई है जिसने कि कोप 28 की मेजबानी की है। इसके पहले इजिप्ट इसे होस्ट कर चुका है। और आप क्या रिलेट कर सकते हैं, दुनिया की सबसे खूबसूरत सबसे सुंदर बिल्डिंग है जो इसी दुबई में बन करके तैयार हुई है, बुर्ज खलीफा, ये यही है, दुनिया की सबसे ऊंची इमारतों में से एक।
पेरिस, पेरिस में मैं आपको बता ही चुकी हूँ भाई क्या आयोजन किया जाएगा, समर ओलंपिक आयोजित किया जाएगा 2024 यानी कि नेक्स्ट ईयर। जबकि विंटर ओलंपिक की मैं बात करूं तो विंटर ओलंपिक आयोजित किए जाएंगे 2026 में इटली के मिलान में। जबकि आठवें क्रम का रायसीना डायलॉग ये दिल्ली में आयोजित किया गया, जिसमें कि मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुई थी जॉर्जिया मेलोनी जो कि इटली की प्राइम मिनिस्टर हैं। अगला प्रश्न है, विश्व रेड क्रॉस डे कब मनाया जाता है? तो ये 8 मई को मनाया जाता है। हर बार की थीम रहती है, इस बार की थीम है हम जो भी करते हैं वह दिल से आता है। International committee of red cross के जो संस्थापक थे हेनरी डुनाट, इन्हीं की जयंती 8 मई को मनाई जाती है। इनका जन्म 8 मई 1928 को हुआ था, तो इन्हीं के सम्मान में 8 मई को रेड क्रॉस डे घोषित किया गया। ये एक नोबेल पीस प्राइज प्राप्तकर्ता भी थे। प्रेस फ्रीडम डे 3 मई को मनाया जाता है। 5 मई को हैंड वॉश हाइजीन डे और 7 मई को क्या, एथलेटिक्स डे। आगे चलते हैं। हाल ही में भारतीय नौसेना का सबसे पुराना लैंडिंग जहाज ये सेवा मुक्त कर दिया गया है। इसका नाम क्या है? तो इसका नाम याद रखेंगे आप, आईएनएस मगर हो जाएगा। भारतीय नौसेना का सबसे पुराना लैंडिंग युद्धपोत, लैंडिंग पोत है आईएनएस मगर। 36 साल का सर्विस देने के बाद इसे रिटायर किया गया है। इसे ना उन्नीस सौ चौरासी में लॉन्च किया गया था और फिर उन्नीस सौ सतासी में इसे Garden Reach Shipyard and Engineers Limited Kolkata में सेवा में शामिल किया गया था। 36 साल तक सर्विस की और अब इसे रिटायर कर दिया गया है। नौसेना प्रमुख ये आर हरि कुमार हो जाएंगे। आईएनएस विक्रांत ये भारत का स्वदेश रूप से निर्मित, मतलब आप कह सकते हैं पहला इंडिजीनियस एयरक्राफ्ट करियर है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि भाई आईएनएस विक्रांत चर्चे में है, ये क्या था? एयरक्राफ्ट करियर है ये। आईएनएस वागीर तो ये पनडुब्बी है। प्रोजेक्ट 75 के तहत ना इंडियन नेवी में जो 6 स्कॉर्पियन पनडुब्बी शामिल होनी है। के से 3 बताई थी मैंने, करंज, कलवरी, खंडेरी और वी से 3 वागीर, वगशीर, वेला। तो पांचवी वागीर शामिल हुई है, इसके बाद छठवीं जो शामिल होगी वगशीर होगी। आईएनएस ध्रुव तो ये भारत का पहला long range nuclear missile tracking ship हो जाएगा, ट्रैकिंग शिप। आगे चलते हैं। वेकफिट के ब्रांड एम्बेसडर, ये एक तरह का जो गद्दा होता है ना सोने वाला, जैसे स्लीप वेल मैट्रेस आप पढ़ते हैं, मैट्रेस का ब्रांड है वेकफिट, इसी के brand ambassador recently Ayushmann Khurrana बने हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आयुष्मान खुराना ना ये यूनिसेफ इंडिया के भी रिसेंटली ब्रांड एम्बेसडर है जो कि ये बनाए गए हैं। और फिर सचिन तेंदुलकर ये हैंड वॉश ब्रांड है ना सेवलॉन, इसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं। पंकज त्रिपाठी चुनाव आयोग के द्वारा इन्हें नेशनल आइकन नियुक्त किया गया है। कार्तिक आर्यन भारत में स्मार्टफोन ब्रांड लावा के ये ब्रांड एम्बेसडर हो जाएंगे। बायजू के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? नीरज चोपड़ा हो जाएंगे, नीरज चोपड़ा। आ, इसके बाद यहाँ पर कुछ कुछ जो मुझे याद आ रहे हैं यहीं पर लिख देती हूँ। लिवाइस के कौन हो जाएंगे? दीपिका पादुकोण हो जाएंगे।
<clears throat> जस्ट डायल के इन्हीं के हस्बैंड है दीपिका पादुकोण के, रणवीर सिंह। आईडीएफसी फर्स्ट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर अमिताभ बच्चन। अनुष्का शर्मा ये पूमा के ब्रांड एम्बेसडर में शामिल हुई हैं, है ना। बिहार खादी का रिलेट करोगे।
आया किया गया दो हज़ार अठारह लगातार
मैथिली ठाकुर, मैथिली ठाकुर।
अठारह में।
आगे चलते हैं। कोल इंडिया के नए अगले अध्यक्ष कौन चुने गए हैं? तो रिसेंटली पोलावरापु एम प्रसाद बन गए हैं कोल इंडिया लिमिटेड के नए अध्यक्ष। इसकी स्थापना 1975 में हुई। कोलकाता पश्चिम बंगाल में हेडक्वार्टर। ये वही कोलकाता है जो कि हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है और यहाँ भारत में पहली बार अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन चलाई जाएगी इस साल के अंत तक। इसका ट्रायल कंप्लीट हुआ है रिसेंटली। वीवीआर सुब्रमण्यम ये नीति आयोग के सीईओ हो जाएंगे। राजेश मल्होत्रा पीआईबी के ये अध्यक्ष और वाई वी चंद्रचूड़ धनंजय होगा, डी वाई चंद्रचूड़ पचासवें मुख्य न्यायाधीश हैं भारत के, chief justice of India. Last का प्रश्न मैंने रिवीजन के लिए रखा है। बिजनेस रेडी नाम का नया प्रोजेक्ट किसने शुरू किया है? तो वर्ल्ड बैंक ने। बेसिकली ना ये डूइंग बिजनेस रिपोर्ट जो वर्ल्ड बैंक पहले रिलीज करता था, बाद में इसके प्रकाशन पर रोक लगा दी गई थी, तो उसी रिपोर्ट का ये स्थान लेने जा रहा है। वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1945, वॉशिंगटन डीसी हेडक्वार्टर, अजय बंगा इसके हेडक्वार्टर अध्यक्ष हो जाएंगे जो कि भारत के हैं। इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट ये रिलीज करता है आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, इसका भी हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स ये रिलीज करता है रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर और इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा डेमोक्रेसी इंडेक्स लोकतंत्र सूचकांक है जो कि ये रिलीज किया जाता है। मैंने कल आपसे पूछा था गोल्डन ग्लोब रेस पूरे करने वाले पहले भारतीय कौन बने? अभिलाष टॉमी। आज का सवाल है प्रेस फ्रीडम डे, सॉरी इसमें आपको बताना क्या क्या है। प्रेस फ्रीडम डे मनाया कब जाता है, प्रेस फ्रीडम इंडेक्स रिलीज किया गया, इसमें टॉप पर कंट्री कौन है, इंडिया की क्या रैंकिंग है और रिपोर्ट कौन रिलीज करता है। हालांकि रिपोर्ट कौन रिलीज करता है मैं आप बता ही चुकी हूँ, तो डिटेल में इसका आंसर आप लोग दी, दीजिएगा। Telegram पर kalyanimam ऑफिशियल सर्च कीजिए और आगे कॉपीराइट का साइन होगा, वही मेरा ऑफिशियल चैनल है। डेली के क्विज और पीडीएफ के लिए आप मुझसे वहां जुड़ सकते हैं। Thank you so much.